नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूँ आपकी दोस राशी दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी सप्ताहिक राशी फल मेश राशी सप्ता की शुरुवात आपको किसी वाद विवाद में फसा सकती है इसलिए खुद पर सैयम बना कर रखे यदि खुद को शांत रखने की कोशिश करेंगे तो सफल भी होंगे। आप अपना पक्ष कहीं भी बहतर डंग से रख सकेंगे। भाई और दोस्तों से फायदा मिलेगा। निवेश से जादा लाब मिलेगा। बिजनस से जुड़ी कोई यात्रा करनी पड़ सकती है यात्रा क के योग बनेंगे। किसी नए साती से भी मुलाकात हो सकती है यात्रा के कारण ठकान महसूस करेंगे। मन में बेचैनी उत्पन हो सकती है विजनस में धन लाब की पूरी संभावना है। आप नीठा बोलकर अपने काम निकलवा सकते हैं। मिथुन राशी पैसों से जुड़े कई मामले आपके सामने आ सकते हैं। आपके लिए सप्ता अच्छा रहेगा। दोस्तों और प्रेमी जनों के साथ कोई अनबन हो सकती है पर वो सुलच जाएगी। करियर के चेतर में आप सही फैसले लेंगे और सही कदम सही समय पर उठाएंगे। कोई बड़ा फैसला आप ले सकते हैं। विपार में नए चेतर में परवेश का अफसर मिलेगा। बिजनस में निवेश का ना फायदे मन रहेगा। पर कोई भी निवेश करते समय थोड़ा सब्सक्राइब करें विवाहिक जीवन सुक में रहेगा प्रेम समंदों में मदूर्ट आएगी करक राशी पैसों को जरा सो समझ कर खर्च करें यह सब्ता आपके लिए आर्थिक छेत्र के अनुकूल नहीं है आपका पैसा कहीं अटक सकता है किसी को पैसा उधार देते समेजर का सोस समझ कर विचार करें कई तरह के सवाल आपके सामने रहेंगे तो आप परिशान हो सकते हैं कुछ ना कुछ कंफ्यूजन बनी रहेगी मन में कुछ पुराने डर और चिंताय आपको घेरे रहेगी यह सब्ता आप पर थोड़ा सा हावी रहेगा साफधान रहेगा सिंग कन्या राशी यह सब्ता आपको धेरे पूर्ण काम करना है हर इस्तिती पर नए सीरे से विचार करेंगे तो आपको अच्छी सफलता मिल सकती है आपको अच्छा फायदा भी हो सकता है कोई पुराना मामला भी सामने आ सकता है तो सोस समझ कर निरने ले उसमें आपको सफलता कन्या राशी दूसरों की मदद करने के मौके भी इस सप्ता आपको मिलेंगे जो आपके लिए बहुती लाब दायक रहेंगे आपकी सोच सकरात्मक दिस्टी से रहेगी तुला राशी इस सप्ता आपको थोड़ा सा सावधान होकर चलना पड़ेगा कोई भी काम या कोई भी बड़ा फैसला लेते सवे थोड़ी सी सावधानी बरतनी होगी जब तक आप अपने खुद के विचारों पर नेने अच्छे से ना लेने कोई भी बड़ा फैसला ना ले ये सब्ता आपको थोड़ा सा मानसिक दवाव और परिशानियां देखे जा सकता है वरिश्यक राशी ओफिस में आप हर काम को बारिकी से ध्यान दे कारे छेत्र में जब भी रुकावटे आए कुछ नया सीखने को आपको इस सब्ता मिलेगा ऐसे ही आपको आगे बढ़ने में कुछ नए मोके आपका साथ देंगे बिजनस में आपको फायदा होगा नौकरी में पदुन्ती के अफसर मिलेंगे आपका मित्र या आपके कोई साथ सेकर्मी आपको कोई गिप दे सकते हैं धनुराशी मन की बात अपने मन में ही रखे और थोड़ा सा लोगों के प्रती सावधान रहे ये सब्ता आपको नुकसान पहुचा सकता है इसलिए कोई भी कारे करते समय सतर्क रहे किसी से भी जादा सला मश्विरा करने से कोई फायदा नहीं होगा पैसो को लेकर किसी के साथ कोई अन्बन ये समस्या हो सकती है सडक पर संभल कर चले आपकी गलती नहीं भी होगी और किसी और की गलती से आपको चोट लग सकती है थोड़ी सी सावधानी परते मकर राशी आप किसी परिशानी से बहार निकलने की बड़ी कोशिश कर सकते हैं और आपको इसमें सफलता भी मिलेगी पैसा कमाने के नई तरीके दिमाग में आ सकते हैं नई योजनाय भी इस सप्ता आप बना सकते हैं आपने जो किया आप उससे सहमत रहेंगे आपके पुराने काम और आपके पुराने मित्र आपको सपोर्ट करेंगे सोचे हुए हर काम आपके पूरे होंगे इस सप्ता आपकी मन की इस्तिती आपके अनुकूल रहेगी वेवाहिक जीवन में मंगल प्रसंग आएंगे प्रेम संबंदों में सफलता मिलेगे कुम्ब राशी काम काज के छेतर में समस्याइं धीरे धीरे सुलजेंगे धैरे पूर्वक किया गया हर काम आपको सफलता देगा काम को करते समे मन और दिमाग दोनों शांत रखे किसी भी काम में हडबड़ी ना करे सो समझ के किया गया काम सफल होगा प्लानिंग से किया गया हर कारे पूरा होगा करियर के छेतर में आप सही फैसले लेंगे और सही कदम सही समय पर उठाएंगे राजनीतिक से जुड़े हैं तो राजनीति मामले आपके पक्ष में आएंगे कोई बड़ा फैसला आप ले सकते हैं प्रेम संबंदों में मधुर्टा आएगी मीन राश्य आपको इस सप्ता कई ऐसे मोके मिल सकते हैं जिसमें आप अपनी योगिता दिखा सकते हैं लोगों की मदद करें संतान से समंदो कारियों में सुधार होगा वेपार में आपको कोई फायदा हो सकता है कारेस्तर पर थोड़ी सी समस्याइं आ सकती हैं कुल मिलाकर यह सब्ता आपके लिए मिला जुला रहेगा तो दोस्तो यह थी सब्ताहिक राशीफल मैंने आपको बताया सब्ताहिक राशीफल अपनी समस्य और परिश्याणी को आज ही दूर करें चमतकरी समधान के टोटके रूपायों से और चमतकरी समधान की बाकी वीडियो के लिए हमारे चैनल चमतकरी समधान को आज ही सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो से लाइक, कमेंट और शेर करना ना भूले